लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्टरा चैनल्स को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें बड़े प्यार से तुने बड़े प्यार से तुने दिल में प्यार की बुलबुल पाली तेरे दिल का लहू चूस कर बुड़ गई इक दिन सालिक किसी का दिल जो तोड़ेगा खुदा क्या उसको छोड़ेगा किसी का दिल जो तोड़ेगा खुदा क्या उसको छोड़ेगा किस दुनिया में हमने देखा तिल तिल का है लेखा घिसने से जा घिस जाती है हाठ पाप की रेखा जान बुझ कर कर्म से जो भी मुझ को मोड़ेगा खुदा क्या उसको छोड़ेगा किसी का दिल जो तोड़ेगा खुदा क्या उसको छोड़ेगा खाए मदारी उसकी भूका रह जाए बंदन नेकी तो जो छोड़ बदी से विष्टा जोड़ेगा खुदा क्या उसको छोड़ेगा किसी का दिल जो ठोड़ेगा खुदा क्या उसको छोड़ेगा सोच समझ कर जो भी करना उस पर क्या पच्छताना सीधे रसते चलते रहना देख भटक ना जाना देख भटक ना जाना वो उल्जन की या बात किसी का दिल जो तोड़ेगा किसी का दिल जो तोड़ेगा बड़े प्यार से रहुने दिल में प्यार की बुलबुल पाली तेरे दिल का नहू चूस कर उड़ गई एक दिन सालिक किसी का दिल जो तोड़ेगा खुदा क्या उसको छोड़ेगा किसी का दिल जो तोड़ेगा खुदा क्या उसको छोड़ेगा का जोड़ेगा कि का य है? ये एकी ओ… आचेनी ये ब ब ब बीचे वाल बारी स्माट लेडी साहब आपको कुछ सामान पसंद आया हाँ अधा पसंद आया मैडम हम आपका बैक चेक करना चाहते हैं क्यों कुछ लोगों को स्टोर से बगार पैसे दिये चीजे ले जाने का शौक होता है कालिंग जो चाहिए ता ले लिया ना कैशियर ये बिल मेरे दफ्तर भेज़ देना के चलो हमें घर जल्दी पहुंचना है अब लेकिन मैं टेलेफोन करके बता दूँगा तुमने क्या क्या लिया है चलो चलो तुम्हारे दिमाग में एह बात कभी नहीं आए कि जी तुम कर रही हो वो गलत है क्या गलत है और क्या सही ये बातें सिर्फ अमीरों के ड्रॉइंग रूम में अच्छी लगती है भूके के लिए रोटी सबसे बड़ा धर्म है चाहे उसके लिए उसे चोरी क्यों ने करनी पड़े लेकिन ये जो चीजें तुमने चुराई हैं ये इतनी ज़रूरी नहीं इतनी भूके के लिए रोटी है हर आदमी की अलग-अलग वक्त में अलग-अलग जरूरत होती है मैं एक्ट्रस बनना चाहती हूँ और उसके टेस्ट के लिए मुझे ये चीजें बहुत जरूरी है लेकिन तुम पकड़ी भी जा सकती थी, तुम्हें जेल भी हो सकती थी मैं हरकी में देनी के लिए तयार हूँ अगर मैं तुम्हें मुफ्त में एक्ट्रस बना दूँ तो ऐसा नहीं होता इस दुनिया में मुफ्त कोई भी चीज नहीं मिलती लाइट्स तुम इस वाक्त मेरे थीयटर के स्टेज पर हो चाहो तो अभी से एक्टिंग शूर कर सकती हो सच मेरे जनम दिन पर इससे खुबसरूर तुफ़ा मुझे कभी नहीं मिला आज तुम्हारा जनम दिन है? सुरी खुशी में बूल गई आज की दिन में पैदा जरूर हुई थी लेकिन मैंने अपने जनम दिन कभी नहीं मना है तो फिर आज मनाएंगे यह लग चैंपेंड खोलो और अपना बर्डे अपने हाथों से बनाओ हुआ प्राइब तुम्हार मुचैं तो स्थरी जए लुगन खूरे लोना है! Hagcza है, जैफ जैमार कि यहारा, keyिने! पो कि उनने, रिसे झाल झाल इस खुदकर्जी से भरी हुई समी पर, मेरे अकेले महरपां की नाव लेकिन हम इतनी दूर दूर क्यूं है? दूरी तुम्हें बहुत पीजे छूड़ाया हूं शेंपिना भी हाथं में है और पाहूं में मैं जू पीना चाहे पीलीजे I love you आप जू प्यार से देखें तो समिझती हूं करम एं तो एसान हूं एसान फरामूश नहीं Ready? Stop! यह क्या कहा रहे हो राकेश यह वही चहरा है जिससे देखने के लिए तुम्हारे आखे मेरे दर पे लगी रहती थी और यह वही जील से नीली नीली आखे हैं जिसमें डूब जाकर तुम अपने दिल तरश्कर लिया करते थे और यह वही होटे जिनकी जुम्बे से तुम्हारे बदर में कपकपी उठने लगती थी मेडम रंजीत साब के इस थेटर में मिस्टर राकेश जैसे कलाकार काम करते हैं कोई एरा गहरा नहीं आप थेटर के लिए नहीं सिर्फ मॉड्रिलिंग के लिए ही फिट हैं नीली जील से यह मोती क्यों बाहर आ गया डिरेक्टर ने मुझे ना मुंजूर कर दिया लेकिन मेरी नजरोंने तुम्हे मुंजूर कर लिया मुझे समझ नहीं आता है यह सब कैसे हो गया क्यूं कब कहा हो गया मैं नो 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 तुम अचे एक बात बता दुनिया में जिन्दा रहने के लिए सबसे जरूरी चीज क्या है सांस सांस और यह तुम्हारी सबसे बड़ी कमजोरी है दुनिया में जिन्दा रहने के लिए सांस जितनी जरूरी है स्टेज पर कैरेक्टर में जान डालने के लिए सांस उतनी ही जरूरी है तारीख में दो नाम हैं सीता और राधा सीता और राधा जो प्यार और बलिदान में इतना आगे निकल गई कि उनका नाम भगवान की नाम से पहले लिया जाता है सीता राम राधे कृष्ण आज शाम राधा की रोल में मैं जिसका लागार को पेश कर रहा हूँ उसका नाम है मिस रोहिनी कि आगे अचा लाधा लाधा है मुरारो परं मुरा अदुआ हले हले डोले काणा तोर संग संग मुरारो परं मुरा अदुआ हले हले डोले काणा तोर संग संग हले हले डोले काणा तोर संग संग मुरारो परं क्या गुकुल में क्या मत्रा में क्या है बिंदरापन में छोड़ के बिज़ को बिजबासी बस जाओ मोरे मन में एक अनेक से हम हो जाए बस एक दूजे में खो जाए चोरी चोरी मिलेने से आगल में तंग मुरा रो परंग मुरा रो परंग होले होले डोले काना तोरे संग संग मुरा रो परंग मुरा राजी चाहे छुप जाओ इस भीगे आचल में कैसे आगल दाडी मोहत राधा जल्वे जल्वे मुरा जी चाहे छुप जाओ इस भीगे आचल में छुलू तो है अंग लगा लो प्रासे मन की प्रास बुछा लो जम नाजी में मोज उठे मन में उठे मंग मुरा रो परंग मुरा रो परंग हले हले डोले काना तोड संग संग मोरा रो परंग जल्यवां हर अरू आए जल्यवा चैक में जल्यवदा याज़ फुप चाहतлов प्रीषक एंड वो देख की धर्मत देख पिया मैं देख रही हूँ दर्बन जी भर दूँगी मैं कर दूँगी तनमन तुम्रे अरपन देख मैं जी धर्मत देख पिया मैं देख रही हूँ दर्बन अपने को दयात कर लूँ मैं सोला सिंकात कर लूँ लाज के मारे हो गया लाज ये गुरा रंग मुरा रूप रंग मुरा रंग हाले हाले कले तानां तोर संग संग मुरा रूप रंग कर लूप रंग रंग बाज कर रंग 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 हाँ प्रुछ लुड्ड करू़ी तो एकल आड़ा राँ लुड़ा भाँ, भूख राँ झाशा बरे किुए औरे कि अपटाराई यगाँ नाढ राँ, आ जा इाया राँ, नाद राँ का भंजा नाँ उताराई कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो झाल झाल नौकरी के अलावा, मैंने बहुत मेनद की, दिन रात मेनद की, बोज उठाए, पथर तोड़े, अपने पे को काट काट कर उसे पढ़ाया, लिखाया, इसलिए, इसलिए को मेरी तरह उड़क न रहे। दुनिया की बेशमार जुबाने यकसा लफजों में इस जगा के खिलाव गुस्य और नफ्रत का इज़ार करती है, वो कहती है यह बुरी जगा है, यहां जुवा खिला जाता है, मैं उन ना मुनसिफ मुनसिफों से दरियावत करता हूँ, कि अगर यह जगा जुवा खना होने अबने जने यहां अबना सकते है, वो कषए घएर मर कि वाम जालिप्टी अबने खर कि चार्ड़ बदेश चार्ड़ जगावाई कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो आपको अपने आपको हालात के मुताबिक काफी अजिस कर चुकी है फिर भी मेरी राय में अगर आप कोई सीता जैसी नर्स रख ले तो रप साब एक पती के लिए उसकी पत्मी से अच्छी नर्स और कौन हो सकती है कम यारे उस तरफ कौन उल्लू का पठा खड़ा है तेरा जुड़ा भाई सले यो सनो गन आजिस इडियाना? हाँ दुड़ा सलंळा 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 कर दो कर दो यारे आजिर श्रान मेरे आशना, वो घर हुआ है अपने लिए आज, अजनभी यही कही मेरी कुरसी होनी चाहिए कहा में बैए? हाँ, है, ही बैए हाँ, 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 जब हो चुकी है काई अंधेरों में जिंदगी घर घर ही होता है लेकिन तुमारे बगार ये घर घर नहीं लगता था मैं बहुत खुश हूँ अकेली रोही नहीं नहीं तुम्हारे सब चाहने वाले बहुत खुश हैं और इस खुशी में आज शाम को मेरे घर में एक पाटी है दोस्तों आप सब जानते हैं मेरा दोस्त राकेश आज तीन महिने के बाद हस्पिताल से घर वापस आया इस खुशी में मैं एक छोटी सी पाटी दे रहा हूँ लीडिस और जेन्टलमन दपाटी लीडिस अपस्तों आप करेंग लीडिस नाम काटी देस पाटी खुशी आप खुशी आप लीडिस देस खुशी तोस्तों आप ये मुखबत दर्द है क्या, न न न न नहीं जाने कोई इसकी दवा, इसकी तड़प का मजा, न शाही न शाही न शाही न शाह, हाँ, हाँ, हाँ ये मुखबत दर्द है क्या, न न न न न नहीं जाने कोई इसकी दवा, इसकी तड़प का मजा, न शाही न शाह Like, ये मुखबत दर्द है क्या कर दो कर दो कर दो वो जिसने चोट लखाई हैं कभी ना आख लड़ाई हैं कभी ना जिसके बाहों में कोई बल खाके आई हैं तो जी आभी तो जी आभी तो क्या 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 आहा ये दिल भी चींग है क्या ना नहीं जाने का इत की दवां हाई हाई इसकी तडप का मजा नशा ही नशा नशा ही नशा हाँ हाई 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 ये मुहा सच जर्द है क्या हाई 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 प्यार जब मैं खाना है जहाँ साके भी दिवानवा है ये कुधर नजर भी ना डाले जिसका खाली में माना है इक पसरा जो दिया भी तो क्या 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 हाँ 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 ये मुखबत दर्द है क्या ना ना नहीं जाने कोई इसकी दवा आ हाई हाई इसकी तड़ब का मजा नशाही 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 नशाहा हाँ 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 ये मुखबत दर्द है क् राकिश कहने लेने कि अचाध वह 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 पैंटास्टिक राकिश के घरानी के खुशी में रंजीद ने क्या शांदार पार्टी दिये, यार मैंने तो आज तक इसा शो भी नहीं देखा, पेचारा राकिश काश ये शो देख पाता, तो कितना खुश होता कितना अच्छा एक्टर, नाम, शौरत, पैसा किस कामता, जब देखी नहीं सकता भगवान ने कितना बड़ा अन्याय किया राकिश के साथ, अब वो जिन्दगी भर दूसरों के साहरे जीएगा, मुझे तो उस पर रहम आता है मुझे किसी की दया नहीं चाहिए, हाई है पिटी, अन्दा हूं तो क्या, मैं अपने जिन्दगी खुझ ये सकता हूँ मैं सारी दुनिया को देखा दूँगा, क्या मैं अंधरे में भी देख सकता हूँ होड़ आखोवालों से सियाता साथ देख सकता हूँ और आख सकता हुआ आपको आपको वहम था मेरा, वहम था मेरा, कैसे वहम, कि मैं बिना सहारी जी सकता हूँ, मैं, मैं नहीं किय सकता, मैं अंदा होगा हूँ, रोईने, मज़े तुमआरे दरोते, मुझे हर पल तुमआरे दरोते, मैं हमेशा आपके साथ हूँ, रोईने, हमेशा अने, हमेशा drip हाँ, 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 आज शाम को, ओकी, क्या हो रहा है आज शाम को, कुछ नहीं, कुछ नहीं, अभी अभी तो तुम कह रहे थी, आज शाम को, वो, रंजीत का फोन था, जिद कर रहा था कि आपको साथ लेकर आज शाम को थेटर पर चलिया हूँ, आज उसके ने ड्रामे के रहस ने, नहीं, नहीं, भैज नहीं, वो, देखेखो वो बात नहीं आई, मेरा मतलब, एक बार उल ट्राइ करो, क्यों, टैलोक ठीक नहीं है, टैलोक ठीक है, लेकिन वो, वो बोलाऊ न, अच्छा, इस बार देखिए, हमारी हर सांस तुम्हारे नाम कि सीड़ी से उतरती है, देखे, उत्री, हमारी हर सांस तुम्हारे नाम की सीड़ी से चड़ती है देखे, चड़ी मुझे लगता है, इस लड़की का ध्यान, एक्टिंग के बजाए अपना जिस्म दिखाने पर ज्यादा है लेकिन जिस्म है बहुत खुबसूरत खुबसूरत जिसम के साथ अच्छी एक्टिंग कम लोगों के नसीब में होती है हाँ, और इस मामले में तुम से बड़ा नसीब बाला कोई नहीं है रोहनी, यादा है, वो प्ले की कॉस्ट्यूम डिजाइन आ गई है तुम ज़र आके देख लो, अपनी राय देदो चलिए तुम ही जाओ रहे नहीं देखने का काम तो अब हमने तुमको सुझ दिया है मैं याँ बैट के टेयलोग सुनता, चाँ हाँ, रंजीत, सबसे बड़ा नसीब बाला तुम मैं हूँ क्योंके खुबसूलत जिसम और अच्छी एक्टिस के साथ साथ मुझे एक अच्छी बीवी मिली है अब चलना चाहिए, यह असल खप्म हो गई होगी और राकिश इंतजार कर रही है अब मेरे अंदर किस लगती आग जिसका इंतजार कर रही है वो आग तो हर दिल में लगी होती है लेकिन मैंने उससे खेलने के बज़ाय उस पे काबू पाना सीख लिया है क्या तरती हो मैं इतनी बेवकूफ नहीं कि तुम्हारे साथ चन लम्हे गुजारने के लिए अपनी शादी को खत्रे में डाल दो अच्छा यानि यह छोड़ नहीं सकती हो और वो भी चाहिए रोज रोज की भूख आदमी को अकलमन बना देती है मैं कभी नहीं भूल सकती जब तुम्हारे डिरेक्टर ने मुझे हेरोईन बनाने से इंकार कर दिया उस वक्त राकेश ने मेरी हिम्मत बढ़ाई और फिर भी उससे धोगा देकर तुम यहां आ गएं, क्यों? मेरी जबान से अपनी तारीफ सुना चाहते हो तुम मेरे माजी की यादे हसीन हो, ज़रूरत नहीं हाँ आदित ज़रू बन गए हो लेकिन ये खेल जो तुम खेल रही हो इसमें तुम पकड़ी भी जा सकती हो भूमकावी को बहुत चालाग बना देती है मौका, वक्त और बात अच्छी तरह समझ लेती हो अगर तुम दुबारा एक्टिंग शूरू कर दो तो हमारी मुलाकातों की मुश्किलें बहुत आसान हो जाएंगी तुम राकेश को मना के नहीं रहती मैंने कहा ना मैं वक्त और बात अच्छी तरह समझती हूँ मैं राकेश को नहीं मनाऊगी राकेश मुझे मनाएंगे स्टेज पर वापस आने के लिए यही तो मैं पूछना चाहता हूँ आपसे के आपने स्टेज क्यों छोड़ा क्या राकेश जी ने आपसे कुछ जी नहीं बिलकुल नहीं उन्होंने कभी मना नहीं किया लेकिन यह मेरा अपना फैसला है कि अप कला की जगे उनकी सेवा करना देखभाल करना मेरा करतविया है लेकिन जो आपके फैंस है रोहिनी जी जो आपके कला के दिवाने हैं उनके लिए भी तो आपका कुछ फर्स है मैं नहीं समझता कि राकेश जैसे महान कलाकार आपके कला की होसला अवजाही करने के बजाए आपको घर की चार दिवारी में बन करके उस कला का दम खोटना चाहेंगे जी नहीं, कभी नहीं और फिर आपको स्टेज बलाने वाले, आपको एक्ट्रिस और स्टार बनाने वाले भी तु गही है ना मतलब यह कि आप राकेश जी की रजना है और हर रजायता अपनी रजना के बारे में यही तुझाएगा रोहिनी, मेरी ख्वाइश है कहीं डर्लिंग? मेरे खाप पुरा कर दो कौन सा खुआएगा और लोग तुम्हारे लिए तालियों पे तालियां बजा रहे हैं आपको मतलब है मैं फिर से फिर से स्टेज पर काम करना शुरू करता हूँ यह कैसे हो सकता है स्टेज से जदा अब इस घर को मेरी जरुएत है देखो रोहिनी, कलाकार की कला स्टेज की रोश्णियों में चमक कर ही निखरती है अगर उससरब घर की चार दिवारी में रही तो मद्धम होकर बुच जाती है यह जो अंधेरा मेरे सामने चा गया है मैं नहीं चाहते तुम उसमें खो जाओ लेकिन डालिंग, आपका सुखर आराम देखना मेरा पहला फर्स है उसकी फिकर मत करा हम कोई नर्स रख लेंगे नहीं डालिंग, मैं नहीं चाहती कि आप किसी के रहम और करम पर मुझे रहम नहीं चाहिए किसी का भी रहम नहीं चाहिए, किसी का भी नहीं तुम्हारा भी नहीं I'm sorry मेरे ये मतलब नहीं था आपकी खुशे के लिए मैं सेज़ पर वापस चली जाए लाला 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 कोई नहीं कोई नहीं, कोई नहीं, कोई नहीं, मेरा, है मेरा, किसके लिए मैं हूँ खड़ी नंको, सादाए उमीरे, लागाए कोई, सादेले तहारा कोई नहीं, कोई नहीं, कोई नहीं, मेरा, है मेरा, किसके लिए मैं हूँ खड़ी नंको, सादाए उमीरे, लागाए कोई, सादेले तहारा कोई नहीं, कोई नहीं मारे, लागाए कोई घ्रेवा — जयां लागाए ... पुल जंगल का मेरे जवानी ने किसी ने न देखी किसी ने न जानी जो फिलते चमन में पदर भोड़ी करता कोई आख वाला कंज पर भी मरता है कोई मुझको चाहने वाला दिल के तरप को जानने वाला किसे लिए मैं हूँ परिषन को साजाए मीरे लाबाए कोई सादे दे सहारा कोई नहीं कोई नहीं कोई नहीं कोई नहीं कोई नहीं कोई नहीं कॉर्ण ये सीने की धरकन ये हूदों की आहे किसी हम सफर को तरसती निगाहे ये रंगे ने राते जराती है मुझको मेरी यार जोए सता जी है मुझको योही जवानी बेत न जाए ये तनहाई जीत न जाए किसे लिए रहे हूँ भरी जन्लों तरदाएं मीरें लादाएं कोई काने लिए जहारा कोई नहीं कोई नहीं कोई नहीं कोई नहीं मैं आपके लिए प्रेजेंट लाई हूँ गुद इवनिंग सर्थ सीदा? ये सर्थ अच्छा अच्छा गर गर अरे रोही नहीं? जी तुमने सीदा के बारे में कैसे सोच लिया? मैंने सिर्फ अपने डार्लिंग के बारे में सोचा है आपकी पसंद और नापसंद को अगर मैं नहीं समझूंगी तो और कौन समझेगा? ये तुमने मर्दों वालो पर्फियम क्यों लगा है? नहीं तो, ये तो मेरा ही पर्फियम है, उपियम तो मुझे रंजीत की स्मेल क्यों आ रहे थी? वो भी तो ऐसा ही कोई स्ट्रॉंग पर्फियम यूज़ करता है? वो क्या यूज़ करते मुझे पता ने, लेकिन उसकी स्मेल इससे बहुत अलग है अच्छा? शायद मेरे नाक मैं रंजीत खुजगा है साड़े पांच बच्चों के हैं और मुझे रहसल के लिए थीएटर जाना है अब सीता आ गई है, आप जहां जाना चाहें जा सकते हैं जहां जाना चाहूं, कहीं भी? जहां आपका जी चाहें, खलब, पीज, कार्म? नए, थीएटर क्या सोचा था और क्या हो गया? अपनी आजादी की जितने खुआप देखे थे, सारी तूटकर बिखर गये अर्मानों और तमन्नाओं आरसों के फूल खिलने से पहले ही पथछड की नजर हो गये खुश्यों की बारात, जैसे दर्वाजे पर आकर वापस लोट गई है घलत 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 याज तुम्हें क्या हुआ है रोहे ने? हर जगा घलत पॉस ले रही हो तुम घलत पॉस लेने से लाइन का मतलब ही बदल जाता है जहां तुम्हे सास छोड़नी चाहिए, वहाँ सास ले रही हो तुम इस तरह ये ट्राजिक प्ले कॉमेडी बन जाएगा सास रोहिनी सास जिस तरह सासों से जिंदगी कायम है उसी तरह स्टेज पर कैरिक्टर सासों के सारे जिंदा है राकिश साथ, इसमें रोहिनी जी की कुई गलती नहीं हर सेंटेंस के बाद पास लेने के लिए मैंने ही इन से कात क्यों जी वो ड्रेमेटिक एफेक्ट के लिए मैं बीच-बीच में म्यूजिक इस्तमाल कर रहा हूँ यहां म्यूजिक बगा अजीब लगेगा इपसलूटली आउड प्लेस जी नहीं लगेगा कमरे की सेट पर एक टेप रिकॉर्डर भज रहा है कहां भज रहा है मैंने दो नहीं सुना रहर्सल में मैंने उसको बंद कर दिया था लेकिन शो के वक्त सीन शुरू होते ही म्यूजिक शुरू हो जाएगा सुनी कर दो दो मैं आएगे सुनी सुनी अव अव्ध्वद अव्डाएगा स्थथ पर अप्क्यूम्र यपरिती तेख नहीं सकता इसलेए स्क्यूजू है सर, यहां कुछ घुटन सी हो रही है, हम बाहर गार्डन में जाकर बैठें यह, मेरी छेप मिटाने के लिए थेकी सोचा है अब बहार चले, एक मिनिट, मैं मैडम को बोलकर आती हूँ तुम यहीं सके दो, नहीं, वो शाद अपने ड्रेसिंग रूम में गई है अब मुझे, छोड़ो मुझे, I'm sorry, मैं समझा तुम रोहिनी थी रोहिनी भी होती, तु क्या पैसा ही? तुम रोहिनी न सही, लेकिन जो कुछ भी हुआ है, मुझे उसके लिए कोई पच्टावा नहीं मिस्टर रंजीत तुमारे पास इतना खुबसूरत चहरा है, इतना अच्छा फिकर है नर्स बनकर तुम वेस क्यों कर रही हो, अगर चाहो तो मैं तुम्हें हेरोई मना सकता हूँ शुक्रिया, फिलहाल मुझे आपकी नसियत की जुरुत नहीं रोएनी जी से कह दीजिए, मैं राकिश जी को जू करने कर जा रही हूँ सीता ये सब राकिश को नहीं बताना मिस्टर रंजीत, मैं एक नर्स हूँ, मेरा काम जखम भरना है, जखम लगाना नहीं और ये भी हक्का, बाग लगाया पक्का ये क्या बूल रहा है हक्का बक्का हक्का नहीं, आक्का, याने मालिक, भगवान याने भगवान नहीं जो दुनिया का बाग लगाया है, उसके उसून बड़े पक्के है आप फूल बोग, फूल मिलेंगे, काटे बोग, काटे मिलेंगे ये जड़ी मेरे डारल्लिंग के हाद में अच्छी लगएगा क्या ऑुरत है सुक्क और अराम के लिए पती डालिंग और प्रे्म करने के लिए प्रेमी डालिंग तुम्हेरा कितना ख्याल रखती हो, रोईवी आप नहीं जानते, आपके लिए कुछ करते हुए, उचे कितनी खुशी होती है याद आया, कल आपका डॉक्टर से अपॉइंटमेंट है मैं सीता को इंस्ट्रक्शन दे कर आती हूँ यह केमेजन से ओपरेशन के लिए डॉक्टर साब को बेच केंड़ी हॉस्पितल जाना पड़ा इसके लिए आज के सारे अपंचमेंट कैंसल है, I'm sorry It's alright आगे का अपॉइंटमेंट ले लो वो मैं डॉक्टर को फोन करके ले लूँगी, आईए सीता जी ड्राइवर से कहना गाड़ी रंजीत के घर पे ले चले रंजीत के घर? हाँ आज रोईनी के बिर्ड़े है और सुबह मैं भूली गया था इस एक दिन पहले ही मैंने उसके लिए एक बिर्ड़े प्रेजन खरीदा था जो रंजीत के फ्लैट में बढ़ा हुआ है लेकिन रंजीत तो इस वक थेटर में होगा? कोई फिकर की बाद नहीं उसने वो नेकलिस कौनसे ड्रॉयर में रखा है मैं जानता हूँ लेकिन फ्लैट की चावी? चावी कहा है वो भी जानता हूँ आये अरे सिता जी नमस्ते आप तो इस वक जैसे भगवान की भेजी मेरे सामने आ गई क्या बात ही मलूत्र जी? मेरी वाइफ लेबर पेंस से तडप रही है उसे लेकर डॉक्टर सिना के पास आया था वो भी आज सुबह की फ्लाइट से दिल्ली चले गए और वैसे मेरे पहले बच्चे की डिलोरी भी आप ही के हाथो हुई थी So, please help her आप उने कमला नसिंहों में ले जाएए, पासी में तो है वो तो मैं जानता हूँ, लेकिन आपके होने से मेरी वाइफ को तसल्ली होगी सिता सिता, सिता, समझाओ तुम नर्स हो, ये तो तुमाना फर्स है लेकिन आपको छोड़के मेरी फिकर मत करो, मैं चला जाओगा विगो, welcome to your child आये ये पहला तूसरा और यहां कहीं लिफ्ट होगी ये ये रहे इस बार्च वालती तो नहीं हो सकती मुस्सरा बीसियों बार रंजीत के साथ यहां आया हो एह बार्च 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 फश्ट बार्च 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 कि अधगा झाल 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 याद है, पहली बार जब मेरे होटों ने इस जिस्म का अंग-अंग चूमा था, उस दिन भी तुमारा जनम दिन था, मैंने शैंपेंग की बोतल खोली थी, आज तक मैंने वही रस्म कायम रखी है, अरे-अरे, शिक्किन का तो भुरता बन गया होगा, मैं गैस बंकर क्या देखूं तो सही कि तुमने कैसा बनाया है, तुम एक नौकर क्यों नहीं रख लेते, नौकर घर में होता, तो तुम ऐसे घूम सकती थी, वो तो चीक है, लेकिन तुम्हारे बुलिंग वाले मुझे आते-जाते देखते हैं, कहीं उन्हें शक हो गया तो, शक तो तब हो जिस्म एक जान बने देखें, ठीक है, चले देखें, तुमने चिकन कैसा बनाया है, रोहिनी, तुम अगर इसी तरह जाकर किसी बिख़्े आद्मी की ख़़र पर लेख जाओ, वो भी जवान अंगाय लेकर जिंदा हो जाए, अब तुम्हें अपनी बाहों में चजगता है, उसके बाद, उसके बाद, ना वो जवान रहेगा, ना जिन्दा, यो सो वलकर रंजीत, फिर मुझे कभी कभी डर लगता है, अगर किसी ने राकिश को बता दिया तो, तुम भी सिली, कोई कहेगा भी तो क्या, कि तुम मेरे साथ मेरे फ्लैक में आती हो, ठीक है, क्या तुम यहां पीने नहीं हा सकती, और ऐसी बात कर राकिश कभी यकीन भी नहीं करेगा, उसे मेरी दोस्ती और तुम्हारी वफादारी पर पूरा भरोसा है, यह तुम है रंजीत, लेकिन, देखो डालिंग, इनसान जब तक अपनी आँखों से ना देख ले, तब तक उसे यकीन द के लाया जा सकता है के यह सब बातें छूट हैं कुछ आवाज हुई ना, क्या, राकेश, वो फ्लैट का दर्वाजा तोड़कर अंदर आ गया है, और हम दोनों को गोली मार देगा, गोली तो वो तुम्हे मारेंगे, मुझे तो वो दिल से प्यार करते हैं हुँ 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 सहाप, घर चलें? है, पर? के फैरोथू फैरोब। को नहीं शोख गयाता है? शोख तो तो तब हो जब हो तो हैं, और ऐसे जोख आपाना कोना, और एक जान बरेदेगेगा तुम्हों ये इना तुम्हारे बिलिंग वालेब। तुम अगर इसी तरह जाकर किसी बुढ़े आदमी की खबर पलेट जाओ शक तु तब हो जब वो तुहें और मुझे इस पोज में इस तरह दो जिसम एक जान बने देखे कहा जा रहा था कहा गया हूँ ना मुझे को पता है ना दिल को खबर है कोई इत्दा ना कोई इंतहा है सफर ये महाबत का कैसा सफर है कहा जा रहा था कहा गया हूँ कहा जा रहा था कहा जा रहा रहा है वो रंगीन नगमा कहा खो गया है मेरा साथ हामुश क्यों हो गया है वो जजबा जो मुश्किल से मैंने जगाया वो फिर जागते जागते सो गया है न जो का हवा न पहली से खुश हो ये पूलों की बस्ती या कातों कखद है कहा जा रहा था कहा गया है कहा जा रहा था कहा जाखद है उाओ मता घ CreatS Sorry चर्थब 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 सोरी खो्यास वो जिसके लिए ये अंधेरे खरी दे वो जिसके लिए ये अंधेरे खरी दे उजाले की तीमत भी उसको बता दूं कभी जिन्दगी की दुआ दी थी जिसको उसे बेवखाई कि क्यों ना सजा दूं उसे बेवखाई कि क्या मैं सजा दूं सजा दूं सजा दूं यहां से ना आने न जाने का रस्ता मगर तकल के बासिते रहे गुज़र है मगर तकल के बासिते रहे गुज़र है मगर तकल के बासिते रहे गुज़र है अज सुबह से आप एक काम भूल रहे हैं अंद्र आर्मी के लिए सुबह क्या और शाम क्या उसके लिए तु सारी जिन्गी एक कभी न खत्म होने वाली अंदेरी रात है पादर में कौन सा काम भूल गया मैं आज मेरा बर्थडे है I'm sorry, I'm very sorry darling Happy birthday Many many happy returns of the day आज की दिन में पैदा हुई थी किसलिए आप से प्यार करने के लिए सच्चा प्यार, क्या हाँ क्या हुआ कुछ नहीं है एक और काम में भूल गया darling रंजीत के घर से तुमारा प्रेजन ले आना मगर रंजीत अपना फर्ज नहीं भूलता है यह लो कितने अइसान है मुझ पर रंजीत का फर्ज रोहिनी की वफादारी और मेरी अइसान फ्रावशी देखो मैं अपनी beloved wife का बर्डे तक भूल गया रंजीत तुम अपनी रस्म पूरी गरार रस्म कौन से रस्म अरे यार तुम्हे तु रोहिनी का बर्डे याद होना चाहिए था तुमने ने विश नहीं किया मैंने तु थेटर में सबसे पहले विश किया था क्यों रोहिनी? सिर्फ विश किया अरे यार तुम्हारे ड्रावे की हिरोईन है तीन-चार शैंपन की बोतले हैं तो खोल देनी थी खेर, हम यहां मनाबते हैं यह लो रंजीत तुम मेरी तुरसे यह रोहिनी को पहला दो मैं? क्यों? घवरा क्यों रहो? बैल देखो मेरी तो आखे चली गई है मैं तो अंदा हो गया हूँ अब से तुम दोनों ही तो मेरी आखे हो यह आखे तो धोका दे गई लेकिन मुझे पूरा यकीन है तुम दोनों मुझे कभी धोका नहीं दोगे एवा रंजीत कम हेल्प मी कुछ आप सारी डाले आम वेरी वेरी सोले लगता है आखों के साथ सा अब हात और पाउं भी जाएंगे फिर दिल जाएगा दिमाग जाएगा और आएसते आएसते सब उड़ जाएगा सिर्फ प्यार रहे जाएगा एक बार प्यार हो गया तो हो गया रंजीत इस गलत फेहमी में मत रहना कम मुझे तो कल राकेश की बातों से लगा जैसे उसने हमें प्यार करते देख लिया है जब वो देख सकते थे तब तो उन्होंने हमारा प्यार देखा नहीं अब तो सुना है जो अंधे हो जाते हैं उनकी शिक्थ सेंस जाग जाती है डालिंग जब ओरत अपने पती से बेवफाई करती है तो उसकी सिक्स्थ सेंस तो क्या, सेवन्थ सेंस भी जाग जाती है कम इससे तो अच्छा है, मैं एक वील चैर में बैढ जाओ और तुम उसे मेरी जिन्दगी की गाड़ी समझ कर धकिलती रहो कम उसकम तुम्हारे हाद तो महफूस तो रहूँगा क्यों सर्, आपको किसी से कोई खत्रा है क्या नहीं, मैं तो वह ऐसे ही कह रहा था बहला मुझे किस से खत्रा हो सकता है खत्रा तो आज के बाद उससे है चले कहां चलना है सेंचुरी बजार चलते है वहां कुछ शॉपिंग करते है चलिए सेर के बाहने मैं सीता को रोज साथ ले जाता था आखों से तो नहीं देख सकता था मगर कानों से रास्तों पर निशान लगाने की कोशिश किया करता था मंदिर की पूजा बच्चों का स्कूल सड़क के किनारे लगा लेटर बॉक्स सबका नक्षा मैंने अपने दिमाग में बना लिया था जूहू गारडन में दाखिल होने से पहले कोई मलंग बाहर बैठा एक कीद काता है उसकी आवाज मुझे जूहू गारडन की पहचान करा देती थी बड़े प्यार से तुने बड़े प्यार से तुने प्यार की बुलबुल पाली तेरे दिल का लहू चूस कर भुड़ गई एक दिन साली किसी का दिल जो तोड़े गा खुदा क्या उसको छोड़े गा बड़े प्यार से तुने दिल में प्यार की बुलबुल पाली तेरे दिल का लहू चूस कर भुड़ गई एक दिल सालिक किसी का दिल जो थोड़ेगा खुदा क्या उसको छोड़ेगा मेरे घर और मेरी मनजिल के दरम्यान कोई सबूत न जनम ले सके इसलिए मैं गारन की दूसरी तरफ से टैक्सी पकड़ता था ये लीजे, हम गारन के बाहर आगए है सीथा, प्यान से टैक्सी ले लेते हैं टैक्सी आईए अपने हाथ पर बंदी घड़ी के वक्त से मने सफर पढ़ना शुरू किया सीथा बिलकुल बेखबर थी ये कौन से जगह है? बंद्रा मस्जिद बंद्रा मस्जिद अब हम कहा आगए? महीम चर्च महीम चर्च अब हर पांच मिनिट के बाद क्यों पूछ रहे हैं? अँ, हर पांच मिनिट के बाद नहीं हर बारा मिनिट 20 सकंद बाद सीथा यहां लेफ्ट की तरफ कोई खुली जगह है? जी हाँ, हम शिवा जी पाक से गुजर रहे हैं शिवा जी पाक मेरा खायल है अब शेर की सारे रास्ते जानने की प्रैक्टिस कर रहे हैं असली से तुमें क्हेल नहीं सकता क्हेल सकतां क्या क्हेल सकतां क्या इसे भाकर दी क्हेल सकतां क्षी खायल क्हेल जिन्दगी हमें तेरा, ए तुमार ना रहा, ए तुमार ना रहा, दोस्त दोस्त ना रहा, प्यार ना रहा, जिन्दगी हमें तेरा, ए तुमार ना रहा, प्यार ना रहा, जिन्दगी हमें तेरा, ए तुमार ना रहा, प्यार ना रहा, जिन्दगी हमें तेरा, ए तुमार ना यह क्या कर रहा है आप निशाना लगाना सीख रहा हूँ ड्राइवर कह रहा था आज आप काड़ी नहीं ले गए आज पैदल चलने का मूड हुआ आपकी जो जी में आया आपकी जी लेकिन जब आपकी पैदल जाने का सुना तो डर लगने लगा कहीं आपको छोटने लग जाए अब मैं बात लेकर आती हूँ हाँ छोट तो अब हम लगाएंगे और वो भी ठीक निशाने पाले यह बांदरा मस्जिद आ गई नहीं हाँ यहां तक मीटर में कितने पैसे हुए दो रुपे असी पैसे दो रुपे असी पैसे यह मायम चे जागा है जी हां क्या मीटर क्या कहता है चार रुपे पैसे पैसे देखा कितनी जल्दी में रास्ते पैचाने लगा है तीन हफतों से इसी रास्ते से आ जा रहे हैं आप उक्तार नहीं गए हवा बता रही ही के हम शिवाजी पार्क पहुच गया है जी और इस वक्त मीटर में साथ रुपे बीस पैसे हुए होगा करेक्ट तीता तुमसे कभी रोहिनी ने पूछा तो नहीं क्या हमारे ये रोज के सफर के बारे में जिस दिन आप खुद अकेले सफर करके घर वापस जाएंगे उस दिन आप खुद रोहिनी जी को बताइएगा वो तो यकीन ही निकर पाएंगी वो क्या को भी यकीन नहीं करेगा मेरा भी इरादा यही है कि रोहिनी को ऐसा सप्प्राइज दूं कि उसका तब नहीं करेगा शॉपिंग तु सारी कर ली एक काम करो सिधा यह वहां पेयमेंट करके सामान यहां लेओ पेहां तुम्हारा इंतिजार करता हूं जी सुनें जी कहिए मैंने कुछी दिन पहले कहीं पड़ा था एक आटमेटिक टेप रिकॉर्डर आया है बाजार में जो इनसानी आवाज सुनते ही खुद बखुश शुरू हो जाता है और आवाज बंद होते ही अपने आप बंद हो जाता है जी हाँ इसे पैक कर दिए जी अच्छा आखर पहुंच ही गया है यह रजीत का घर है न इसलिए तो आया जी सामने एक गन्य वाला है न हाँ उस जैसे गन्य का रस तुम्हें पूरी बंबय में कहीं नहीं मिलेगा कैज़ो भया दया है मालिक दो गलास बनाना अच्छा भया क्या बात है सर आप कुछ परिशान से हैं मुझे लगता है आप कुछ कहना चाह रहे है सिता यह ठीक है हम दोनों का बहुत सा वक्त एक साथ गुजरता है लेकिन रोहिनी को इस एक साथ का यह मतलब तो नहीं समझ लेना चाहिए कि मुझ में और तुम में याने हम दोनों में कोई संबन है अमझा दोनों में रोहिनी जी को दोष नहीं देती हमदर्दी नर्स का धरम है और अक्सर यह हमदर्दी हम नर्सों के लिए दरद बन जाया करती है सर हम तो जांते हैं ये रोहिनी की घलत फ़हमी है लेकिन फिर ये तो अपने अप्री सोच है सर जो जिस रंग का चश्मा पैंता है, उसे दुनिया वैसे ही दिखाए देती है मैं कल ही नौकरी छोड़ कर चली जाओंगी ने, मैं नौकरी छोड़ने की बात नहीं कर रहा हूँ मुझे अपने से ज्यादा आपकी इज़त प्यारी है लेकिन तुम्हें काम करने में एत्राज क्या है हम नर्सों के भी माबाप होते है मैडम, हमारा भी घर है मैं अब यहाँ नहीं रह पाऊंगी, I'm sorry वक्त है अजीब शय तुम मुझ को भूल जाओगे कोई किसी की याद में हर्श तक जिया नहीं पीच में एक और लायन है, भूल रहा हूँ तो आखिर की लायन सुन लो संगे लहत को तोड़ कर सबजा कभी उगा नहीं पतलव कब्र के सिनराने लगे हूए पत्धर पे कभी खास नहीं उगती अब सब्जा कभी उगा नहीं यह आज आपको क्या होगा है? मुझे आपकी फिकर लगी हुई है और आप शाय है तुमको? मेरी फिकर लगी है? अब मैं बिल्कुल ठीक हूँ तो मेरी फिकर मत कर रहा है बल्के मैं तो सोच रहा हूँ मैं फिर से एक्टिंग शुरू कर दो हाँ, क्यों नहीं, अफ्कोर्स मैं तुम्हारी यसी एक्टिंग तो नहीं कर पाऊंगा तेंक यू हाँ, फिर भी मैं अच्छा एक्टर रहा हूँ बिना आखोंके भी अच्छी एक्टिंग कर सकता हूँ क्योंकि अब मेरी तेसरी आख खुल गई है कैं ये किस घर्ची सीज के बूवा रहा है ये मिस्टर वाडिया है वाडिया वाडिया तो पार्सी होते है और पार्सी लोग तो सुवान आकर सूरज की पुझा करते हैं लेकिन ये स्मेल आपको हमारा कुट्टे का बास आटा होगा तभी, कुटे कुटिया अपनी जात नहीं छोड़ते, जैसे शेर शिकार नहीं छोड़ता, कुटा हड़ी नहीं छोड़ता, और कुटिया है छोड़ो, यह बाते तो मैं अपने आप से अकेले में भी कर सकता हूँ बल मिस्टर वाडिया, आप यहां तश्रीफ कैसे ले आएं? मैंने इसे कुटा खरीता है हाँ, आपके लिए आखे लाया है आखे? तो कि आज़कल कुटे की आखे आदमियों को लगने लगी है अरे तुम तो जोकर के वाफिक जोक मात है मिस्टर वाडिया मैं जोकर था नहीं जोकर बना दिया गया हूँ यह कैसे आखे? किसे आपको जोकर बनाए? तक्दीर, माइ डियर तक्दीर वक्त और नसीब आदमी को अजीब अजीब तमाशे देखाते है अरे अमने मी अपने टाइगर को अजीब अजीब तमाशा सिखाया है तुम देखेगा तो पागल हो जाएगा I'm sorry Mr. वाडिया मैं तमाशे देख नहीं सकता है सिर्फ सुन सकता हूँ Mr. वाडिया मैंने आपसे एक कुता तमाशे दिखाने के लिए नहीं अपनी नहीं जो काम नर्स किया करती थी अब वो काम ये कुता करेगा बराबार करेगा लेकिन वो तुमारी जगा करेगा के नर्स की जगा करेगा वो मेरे को नहीं मालू Mr. वाडिया तुम जानती नहीं तुम क्या कह रहे मैं जानता हूँ मैं क्या कह रहा हूँ मुझे इस खर में कुट्टा नहीं चाहिए अरे सू वाट करें छे डिक रहा हूँ डॉग इस दे बेस्ट फ्रेंड ऑप मैं अरे डुनिया माई एकस तो वफादार प्रानी छे आप ठीक कह रहा है Mr. Varyam वफादारी का जजबा प सर्फ कुट्टों में रह गया लेकिन मुझे वफादारी भलती नहीं है आप इसे ले जाएं लेकिन मेंस शाब ने आपकी मदद के लिए खरीड़ा है मुझे किसी की मदद नहीं चाहिए ले जाए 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 आप कहते हैं तो अम लेके जाटाओं लेकिन पूरे हिंडूस्तान में ये खनान का कुट्रा नहीं मेलेगा सर्प ये ट्वेंड कुटा है इसे रख लीजिये आपका गाइड बनकर आपके साथ ही रहेगा तुम भी यहीं चाहती हो है ठीक है अगर आप सब की एक खौइश है तो रहने दूस है दियर टेगर ये सब एक्टिंग थी के मैं तुम्हें रखना नहीं चाहता हकीकत तो यह है के मुझे तुम्हारी बहुत जरूरत है यृ पैाड़, मेरा कोई हक तो नहीं और हक हो भी कैसे सकता है बीवी आप है、 मगर मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ कहू क्या कहना है राकेशटी आपसे बहुत प्यार करते हैं बहुत विश्वास करते हैं उनकी विश्वास को तोड़ीये मत क्या मतलब, आप अपने संबंद को खत्म कर दीजिए, किस संबंद को, मेरा मतलब रंजीत और आपकी दोस्ती से है, अच्छा, तो तुमने हमारे घर से नर्स की नौकरी इसलिए छोड़ी, ताकि लोगों को ब्लैकमिल कर सका, क्या कीमत है, नर्स के रुप में धंदर करने वा अगर कुछ देना ही है, तो राकेश जी और अपने घर को खुशियों से सजा दीजिए, अपने घर की खुशियों की फिक्र, मुझे तुम से जद है, और मेरी पती की खुशियों को, किसी चीज से कोई खत्रा है, आप और रंजीत का संबंद ही वो खत्रा है मैडम, उन्हों अपने आपको सर्फ प्यार ही नहीं दिया, अपना नाम दिया, इजद दिया, यहां तुम्हारी महाभारत खत्म हुई, तुम क्या चाहती हो, कि मैं गंधारी की तरह जिंदेगी पर अपनी आँखों पर पट्टी बांद लू हो नहीं हो सकता, तो कम से कम उन आँखों से ख तुम्हारी ये मजान, मेरे साथ अपनी वराबरी कर रही हो, ये कहना चाहती हो कि रंजीत मुझे नहीं, तुम्हें चाहता है, एक दो कौडी की नर्स को, जो अस्पिताल में मरीजों की गंदिगी साफ करती है, तुमसे तो बू आती है ठीक है, फिलिंग बैटा इसमें कोई शेक नहीं है, रोईनी, तुम दुनिया की हसी इन तरीन औरोतों में सेख हो तुम्हारे जिस्म के हर मूर पर रुक के चलना पड़ता है हाई, बहुत याद आईगी तुम्हारी क्यों, मैं कहा जा रही हूँ जाना तो सब कही है ची, मरने की बात नहीं करते मैंने मरने की बात कहा कर रहा था येस मैं रंजीत तुम मुझे मरवाद होगे कितनी बार राकिश से कहूं कि रॉग नंबर है आज तो तुम्हें आने ही पड़ेगा मैं तेजल से साड़े तीन बजे तक फ्री हो जाऊंगा तुम कैसे भी चार बजे तक मेरे फ्लैक पर आजाओ जब दिल मचलता है तो बदन में आग लड़ना शुरू हो जाती है आग तो इधर भी लगे होई है चीक है मैं चार बजे पहुंच जाऊंगी रंजीत का फोन था मुझे रेहसल के लिए थेज़ बुला रहा था हम लोग पुराने एक्ट को एक नया मोर देने की कोशिश कर रहे हैं रेहसल में दो तिन घंटे तो लगी जाएंगे मैं जरा बाकी की काम खौतम कर लूँ साड़ी तीन बजगे है मैं चलती है साथ बज़ी ते का जाओंगे आपका क्या प्रोग्राम है मेरा प्रोग्राम आए सोच रहा हूँ आज इस कहानी को खतम कर ही डालाओ की सी हूँ बाए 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 बाह प्रोग्र आत्राम कीस को की की कर दो कर दो हलो रोहिनी, पार्टी पे आ रही हो ना, हमने बहुत अच्छा प्रोग्राम रखा है, तीन बज़े पहुत जाना, हम तुम्हारा इंतिजार करेंगी नहीं शिला, बुधवार को किटी पार्टी है और मैं उसी दिन आने की कुशिश करूगी अगर मेरे लिए असल नहीं मीटो, ओकी, भाई येस मैं रंजीत तुम मुझे मरवाद होगे, कितनी बार राकिश से कहूँ कि रॉंग नम्बर है आज तो तुम्हें आना ही पड़ेगा, मैं थेटल से साड़े तीन बज़े तक फ्री हो जाऊंगा तुम कैसे भी चार बज़े तक मेरे फ्लैट पर आजाओ जब दिल मचलता है तो बदन में आग लगना शुरू हो जाती है आग तो इधर भी लगी होई है जी कि मैं चार बज़े पहुंचाओंगी हुआ हाँ यूज सताड़ू झाल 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 मेरे दोस्त मेरा सबूत बनकर तुझे यही रना है ताकि लोग मेरे हक में यह कहें कि मैं तुम्हारे बगाइर वो काम नहीं कर सकता जो अब करने जा रहा हूं झाल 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 मैंने तो आपको पैचा नहीं नहीं मुझे भी तुम्हें पैचानने में थोड़ी तेल लग गई झाल बाएद तुम्हें जितनी बड़ी एक्टर समझता था, तो मुझसे भी बड़ी हो क्यों? अपनी सफाई में कुछ नहीं कहना तुम्हें? है? बोला! अपनी सब्सक्राइब तुम्हें जा सकते हैं लेकिन आक्टिंग तु नहीं भूलें मर्तों यहां आया था, यह सोच करके पंजीत को डराऊंगा जब तुम सामने आ गई, तो सोचा यह द्रामा तुम्हारे साथ ही कर दूँ कैसा लगा? हाँ? हाँ? तुम बोलती क्यों नहीं? तुम क्या समझ बैठी है, मैं सचमुछ तुम्हें गोली मार दूँगा हाँ, डार्लिंग, रिवॉल्वर खाली है यकीन ही हो रहा है, खुद ही देख लो मेंस पर पड़िये मैंने हमेशा कहा था, एक्टिंग करते है वक्त अपनी सांस पर काबू रखा करो मगर यह पात तुम्हें कभी नहीं मने फुम्हें फजहीं नहीं मनेजना एम पेलिए दो लेग, कि जे बता है। झाल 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 तुमिम साब, हम तुमारे बाबा का फोटो केशता है, फोटो, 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 वाइनाच, ज़रूर, तब तक महरवानी करके हमारे लिए टैक्सी लाएगा, ओ येस, ज़रूर, झाल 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 केशता है, ज़र पोटो, फटो बचा़, वेस, खाल झाल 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 क्वरूज। कुदर हर विस सोच समझ कर जो भी करना उस पर क्या पच्छताना सीधे रस्ते चलते रहना देख भटक ना जाना वो उल्जन की क्या बात किसी का दिल जो तोड़ेगा खुदा क्या उसको छोड़ेगा किसी का दिल जो तोड़ेगा खुदा क्या उसको छोड़ेगा क्या तोड़ेगा धुदा क्याई लुदा कै बाद़ेगा क्या तुदा एव्युदा क्या चुदा क्या चुदा क्या वट जास तुम्हारी ये हरकते मेरा दम आक्षी नाग में ले आई हैं और तुम्हारी वज़े से मेरा दम किसी दिन किसी छीक आक्षी नाग से बाहर निकल जाएगा तुम्हारी शक्र देखते ही मझे जुखाम शुरू हो जाता है पीशे मट के क्या देख रहा हूँ मैं तुमसे कह रहा हूँ नजाने किस गधे ने तुम्हें पुलिस में भर्ती कर लिया है ए धंग तुम्हारा ना यूनिफार्म ठीक जंसे पहने जाती है तुमसे ना ठीक जंसे खड़ा हुआ जाता है चलना तो दूर रहा ठीक ऐसे बोल भी नहीं सकते हलो येस कहां बिल्लिंग का नाम जी ओके इस्पेक्टर शत्रू तो फॉरर वर्ली पहुंचो वहां लेंडमार्क बिल्ली में कतल हो गया है क्या है इस्थीफा इस्थीफा तो मैं तुमसे पहले दे चुका होता अगर तुम्हेर मुश्किल से मुश्किल केज को हल करने में काव्यार ना हुए होते। थेंक यू सर्व तंडन कि adventures कि किसमत ही जंगलों में एक पार, एक एंकाउंटर में एक स्मगलर ने मुझे में बड़ी सारी गोलियां चलाइए उन में से एक खुली अभी जिस्म के अंदर है, सर गोली जिस्म के अंदर? हाँ सर, और ऐसी घलत जगा अटकी हुई है कि ना ठीकसे चलते बनता, ना ये ठीकसे बोलते बनता और तो और सर ना ठीकसे कुछ करते बनता wa accomplished thank you ser रोकिए नने मया, रोकिए गडी में गडी मिया इस्पेक्टर मेरा नाम रंजीत है ये मिए फ्लाट मेरा है मैंने इस पुल्श का फोन किया था मैं जब फ्लैट में आया तो खून हो चुका था वह? सच कहता हूँ रोहिनी ऐसे ही खून में लटपद पड़ी थी मुझे मालम ने किसने खून किया है, कैसे किया है मैं बहुत घबरा रहा हूँ, इंस्पेक्टर मैंने कभी जिन्निगे में किसी की लाश नहीं देखी और यह तो रोह नहीं थी मेरी फ्रेंड, मेरी दोस्त की बीवी दोस्त की बीवी? हाँ, दोस्त की बीवी मेरा इंतिजार कर रही थी हम दोनों ज़रा ड्रामे के बारे में डिसकॉशन्स करने वाले थे मुझे क्या मालूम था कि मुझे पर शक कर रहे हैं यह तो मेरे ड्रामों की हेरोईन थी यह तो मेरे दोस्की भीवी थी अहिंसा पर्मो धर्म टैगर ओपन दोर कौण इंस्पेक्टर शत्रु बंबड़ी पुलिस से आया हूँ आप मुझे से मिलने आया हैं जी मैं तो पहले से यह बैठा हूँ हाँ हाँ तो कहिए इंस्पेक्टर मुझे से कोई गैर कानूनी काम हो गया है नहीं जी ऐसी कोई बात नहीं है दर असल मैं आपके लिए बहुत बुरी ख़बर लाया बुरी खबर? मेरे लिए बुरी ख़बर क्या हो सकती है हाँ कहीं आप मेरे लिए जरफतारी का वारंट तो नहीं लाए जी नहीं ऐसी कोई बात नहीं है वो आपकी वाइफ मेरी वाइफ? क्या हुआ है उसे? उनकी मौत हो गई पुलीस को उनकी लाश मिली है लाश? क्या कोई एक्सिटन? नहीं उन्हें कतल कर दिया गया कतल? नहीं इस्पक्टर नहीं नहीं जो ही नहीं को कौन कतल करना चाहेगा खोनी गदा भी तो कुछ पता नहीं चला है लेकिन लाश मिस्टर रंजीत के फ्लैट से पाई गई है रंजीत? रंजीत के फ्लैट से? लेकिन रंजीत तुम्हेरा दोस्त है इंस्पक्टर बहुत पुराना दोस्त नहीं वो ऐसा नहीं करेगा फिंगर प्रिंट्स लबरेटरी में भेज़ दिये गए है फिलाल मैं इतना ही कह सकता हूँ कि जिस रिवॉल्वर से गोली चली है वो रिवॉल्वर रंजीत की थी और रंजीत इस वक्त पुलिस के हिरासत में है राकेश रंजीत ये लोग क्या कह रहा है रोहिनी की लाज तुमारे फ्लैट में बिलीव में राकेश मैंने रोहिनी का खुन नहीं किया है मैं भी इन लोगों से यही कह रहा था लेकिन ये सब हुआ कैसे मुझे तो कहकर गई थी कि वो तुम्हें थेटर में मिल रही है फिर तुम्हारे फ्लैट में कैसे पहुंच गी? मुझे ने निस पता, जब मैं घर पहुंचा, शी उस लाइग देड, किसी ने मेरी रिवाबर से उसे गोली भार थी? किसने? किसने? कौन हो सकता है वो? और फिर, क्यों? है, और जब तुम घर में नहीं थे, कुछ समय में नहीं आता हूँ मजे, फिंगर प्रिंट्स एक्सपर्ट्स की रिपोर्ट आगई है, सुर, रिवॉल्वर पर मिस्टर रंजीत कही उंगलियों के निशान है, क्या है? नहीं, नहीं, यह जूट है, राखिश, यह जूट है, किया नहीं हो सकता, मैंने नहीं चूआ मजे तुम नहीं रोहनी का खून किया? नहीं, मैंने नहीं. तुमने दोस्त बनकर मुसे दुश्मन है की? मैंने नहीं किया. इंस्पेक्टर, प्लीज टेक में आफ रिए. राखिए, एक्ष, एक्ष. इंस्पेक्टर, रोहनी ने अपनी सारी जिंद्गे में कभी किसी का कोई नुकसान नहीं किया. उसका, उसका कोई दुश्मन हो यह नहीं सकता. हाँ, बिल्डिंग वाले कुछ आपस में खुसर पुसर कर रहे थे, कि आपकी बीवी, माफ किजेगा, मेरा मतलब है कि मैडम रोहनी का मिस्टर रंजीत के साथ कुछ टांका, घपला, लफड़ा, चक्कर. मेरा मतलब है कि कुछ नाजाज तालुकात थे. मगवास करें सब, जूट है यह. मरने वाले के नाम पर इस तरह कीचेड उचाला, बेहुदगी है, ओच्छापन है. जी हाँ, सही है, दुरुस फर्मा रहा है, चेर्स. कौन? मैं सीता हूँ सर, अपनी चत्री भूल गई थी, लेने आए हूँ. मेरी चत्री कहा गई? चत्री. सीता, जब यहाँ. आपन कौन? मेरा मतलब कि यह देवी जी कौन है? यह मेरी नर्स है, इंस्पेक्टर. इंस्पेक्टर? हाँ, पुलीस इंस्पेक्टर. शत्रू, आप यहाँ कितने दिनों से काम कर रही हैं, देवी जी? जी, वो, मैं... यह हॉस्पिटल में मेरे साथ थी. कुछ दिन पहले रोहनी यह नहीं आ ले आई. हाँ, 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 रे गुली, हाँ. हाँ, तो सिता देवी, सुर्गवासी, रोहनी देवी के बारे में... सुर्गवासी, यह क्या कह रहें आप? आप नहीं जानती. नहीं इंस्पेक्टर, यह नौकरी छोड़के चली गई थी. क्या, क्या हुआ? आज रोहनी देवी का खून हो गया. ओ लो, किसने उनका खून गया? खूनी तो अब तक पकड़ा नहीं गया है, सिता देवी. लेकिन मेरा ख्याल है कि अब आप नौकरी पे वापस आ जाईए. मिस्टर राकेश को अब आपकी जादा जरूरत होगी, हाई. मैं समझती हूँ, इन हालात में इनका ख्याल रखना मेरा फर्ज है. हम सब का, हम सब का. अच्छा, मिस्टर राकेश, अब हम चलते हैं, है? अरे, न पुलिस की नौकरी होती, न ये ड्यूटी होती, न ये ड्यूटी होती, न खूली लगती. मैं इस नतीजे पे पहुचा हूँ कि कोई भी आदमी इतना बेवकूफ नहीं हो सकता कि अपने ही घर में अपनी ही प्रेमिका को बलाकर अपने ही पिस्टॉल से उसे गोली मारका अपने ही टेलीफॉन से पुलिस को फोन करे. तुम्हारा मतलब है कि रंजीत ने कतल नहीं किया, तो फिर किस ने किया है। सर, अगर हम थोड़ी देर के लिए अपनी शक की नजर का मुह रंजीत के चेरे से हटा कर राकेश के चेरे पे फिट कर दे, तो मामला हिट हो सकता है सर। शटा, सीधे ख़र रहो, एक अंधा आदमी इतनी भीवार में अकेला पास मिल पैदल जाएगा, बिल्डिंग तलाश करेगा, किसी खास फ्लैट को खोल कर अंदर जाएगा, और फिर एक अंधे आदमी के हाथ में पिस्तोल हो भी, तो निशाना कैसे बांदेगा, और फिर त तुम्हारे पास उसके खिलाफ सबूत क्या है, तुम कहना क्या चाहते हो, सर, मुझे जो कुछ भी कहना है, अब तो वो सबूत ही कहेगा, कि आपने इस बिल्डिंग में किसी अजनभी को आते देखा, नहीं देखा, देखा, तो कितने बज़े देखा, कुछ याद नहीं, सर, बिल्डिंग को चार तरफ से चान मारा, लेकिन कहीं चत्री नहीं मिला, चत्री, एक पठान यहां चत्री लेके आया था, जब पाठान मुंगी लाल जी, तब भी उसके हाथ में चत्री थी, जी रही, वो मिस्स पठेल के साथ गया था, तो आपके कहने का मतलब यह है, कि वो पाठान अंधा नहीं था, बिल्कुल नहीं, अंधा, क्या कंदे पे कैमरा रचका के सुरता है क्या, अहां, सही कह रही ही आप, शक्रस्वरी, बिल्कुल नहीं, हां, कारण के इनो एक हाथ माना बबानी प्रैम पर उता, नहीं बीजा हाथ कैमरा नी उप पर उता, एक फोटो लेवाने वस्ते, कैमरा ने वस्ते, बेव हाथ वापर वापर नहीं, अब बच्चे को गोध में संभालने के लिए भी दोनों हाथों की जरूवत नहीं है, सुत आए गयो, जाओ जाओ, आरे रे, यू नाटी बाई, अंकल ना शर्ट पर सुसु के देने, समझ भी नहीं आता सर, मेरी चट्री कहां गाय हो गई, चट्री के लिए इतने परिशान क्यों हो रही हो, नहीं खरीद लेना, ये बात नहीं है स वो चट्री मेरी भाई की निशानी थी, उसने अपना नाम लिखाकर मुझे प्रेजन की थी, Excuse me Hello, का सीथा देवी? हाँ मैं सीथा बोल रही हूँ आप पांच मिनट के लिए प्रिस्टेशन आते हैं, बहुत जरूरी काम है जी, मैं भी आती हू इंस्पेक्टर शत्रु का फोन था, उन्हेंने मुझे पुलिस्टेशन बुलाया है, कुछ सुरूरी काम है ठीज है, खाना जाके जा मैं खा चुकी, मैं पुलिस्टेशन होकर आती हूँ तो मैं यह जानना चाह रहा था, सीता देवी, कि आपने नौकरी क्यों छोड़ी इसलिए कि अब मेरी वहां जरूरत नहीं रही थी मिस्टर राकिश बिना किसी मदद के अपना सारा काम खुद कर सकते थे यानि कि अस्टोर तक भी जा सकते थे जी हाँ, लेकिन अकेले नहीं, कोई साथ हो तो साथ का मतलब आप? अब यह देखिए सीता देवी यह उस पाठान की तस्वीर है जो शाम बिल्डिंग में गया था, जिस शाम को रोनी देवी का खून हुआ था सीता देवी कमाल कर दिया आपने पहचान लिया था नहीं जानती यह कौन है तो फिर आप खड़ी की हो गई सीता देवी बैठिये और यह बताए कि राकेश से आपका क्या तालुक है इंस्पेक्टर साब किसी के जाती जजबाती तालुकात से पुलिस को क्या मतलब सीता देवी जाती जजबाती तालुकात की बिना पे लोग जान भी ले लिया करते हैं और कुछ लोग जान दे दिया करते हैं मैं जा सकती हूँ सुनिये सीता देवी आपको आपकी छत्री मिल गई या नहीं जी नहीं आप इतने स्मार्ट ओफिसर हैं स्मार्ट कौन मैं आप से कह रही हूं अगर आप ढून देंगे तो बड़ी महरबानी होगी यह महरबानी तो करनी ही पड़ेगी कुछ लोग जान दे दिया करते हैं अगर मेरी चत्री पुलिस के हाथ लगे तो अगर मैं दो मैं दे बत्री चत्री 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 टेक्षी, टेक्षी प्रानस के दादर चलो दरसल मैं ये जानना चाह रहा हूं कि छट्री डूनने में आपको काम्याबी मिली नहीं मिली मिली तो कहां तक मिली चान बीन करने के बाद ये पता चला कि यहां का माली शत्री ले गया है मगर वो इंकार कर रहा है नहीं बता रहा है? नहीं अच्छा तो मुंगी लाल जी वो आपको इंकार कर रहा है लेकिन मेरा ख्याल है कि वो मुझे इक्रार कर देगा, आप सिर्व ये बता दे कि वो कमभख रहता है। उटोपी वैला चांदी। नारास्त नहोते हो बबी, ये लो आपकी छत्री। इंस्पेक्टर, छत्री तो आपने ढूंडी डाली। लेकिन किसकी छत्री ढूंडी है, मुझे नहीं मालूम। क्योंकि मेरी छत्री, मेरे पास है। हाँ, आरी, हाँ, मगर चीज तो इस छत्री पर लिखा हुआ है, नहीं। लिखा होगा, जरूर किसी गौतम सरीन या गौरेशंकर की होगी। गौरेशंकर? मेरी छत्री, तो यह है। मिस्टर राकेश, सीता देवी तो बहुत अच्छी और इंटेलिजन्ट वकील भी है। इनकी दलील के सामने तो अपना केस अदालत में ठहरेगा ही नहीं। यह तुम कह रहा हूं, इस्पेक्टर? मेरे अलावा तो इस कमरे में और कोई बैठाई नहीं है सर, तो मैं ही कह सकता हूं न। मैं यह कह रहा हूं सर, कि इस अंधे कातिल ने मुझे इस कदर जुकाम दे रखा है कि खूनी को सूने के तमाम शक्ति मेरी खतम होगे, इस तने मेरी इंविस्टिकेशन के तमाम रास्तों को अपनी आखों के तर बिल्कुल बंद कर दिया है। लेकिन सर, मेरे जिस्म के अंदर घलत जगाट की हुई कोली इस मुर्डर केस के सही जगह जाकर लगना जा रही है। मतलब? मतलब सर के कुसुरवार और बेकुसूर दोनों दोस्त कुसुरवार, बेकुसूर, बेकुसूर, कुसूरवार लोग जान दे भी देते हैं। आये, आये सीता जी, मैंने सिर्फ आपको ये बताने के लिए यहाँ आने की तकलीफ दी कि वो च्छत्री पुलीस को मिल गई है। कौन सी च्छत्री? अरे, वही च्छत्री जो रोहनी के कातिल के हाथों वारदात की जगह पे गिर गई थी है। यह कैसे हो सकता है? मेरी च्छत्री मेरे पास है। अरे, आपने जो च्छत्री मुझे अपनी कहकर दिखाई थी। आप अच्छी तरह जानती हैं सीता देवी कि वो च्छत्री बाजार से जल्दी में खरीदी गई और उस पे जल्दी में जीये से निश्रस लिकवाए गए और जल्दी है। मैंने कोई च्छत्री बाजार से नहीं खरीदी, वो च्छत्री मेरे भाई ने मुझे प्रेजन की थी और उस पर उसके अपने निश्र्द हैं। मैंने कब कहा सीता देवी कि वो च्छत्री आपने खरीदी है। तो? मैंने तो कहा कि छत्री खरीदी गई और आपको सुनकर शायद हैरानी होगी कि छत्री खरीदने वाले थे मिस्टर राकेश कुमार इंपॉसिबल आप तो जानते कि छत्री पसंद करने के लिए आँखे चाहिए उसे खरीदने के लिए बाजार जाना पड़ता है दुकान धूननी पड़ती है और मिस्टर राकेश है सब नहीं कर सकते हैं आप उने पैचानते हैं जी हां बड़ी अच्छी तरह उन्होंने हमसे स्टार ब्रैंड की काली छत्री मांगी साओ का नोट दिया और जल्दी से चले गए और उसे जल्दी वो मेरे पास आये और बोला कि जी अस लिख दो इतना बड़ा जूट आप लोग जरूर पुलिस से मिल गए हैं एक अंधे आदमी पर इस तरह इल्जाम लगाती हूं आप पर शर्म नहीं आती जानते हैं आपके जूट से वो आदमी खूली माल लिया जाएगा उसे सदाव हो जाएगी एक निर्दोश आदमी को पादी करते हैं इंस्पेक्टर आप जान बूच करें लोगों का जूटा बयान लेन चाहते हैं आप राकेश को फशाना चाहते हैं आपकी राकेश से क्या अजिश्मनी है बोलो आप सच को जूट क्यों मामा यह सच नहीं है इंस्पेक्टर राकेश ने छटरी नहीं खरीदी थी तो इस बात का आप दावा कैसे कर सकती है सीता देवी मैं इसलिए दावा कर सकती हूँ कि छटरी मैंने खरीदी थी मगर आप क्यों छटरी खरीदने लगी सीता देवी मैं पुलिस को धोका देना चाहती थी इसलिए कि मैं गिरफतार नहीं होना चाहती थी मगर सीता देवी मगर आप क्यों गरफतार होंगी आपने ऐसा क्या किया है मैंने रोहिनी का खुन किया है हाँ मैं ही रंजीत के फ्लैट में गई थी मैंने ही रोहिनी को गोली मारी थी मैंने ही रोहिनी की जान ली है मैंने राकिश बेकसूर है बेकसूर यूर अनर, सीता देवी कातला है, सीता देवी मुझरमा है, सीता देवी वो नागन है, जिसने एक हसते खेलते घर को डस लिया और यूर अनर नागिन की सजा सिर्फ मौत है, कातला की सजा सिर्फ मौत है, इस मुझरमा की सजा सिर्फ मौत है, यूर अनर मौत के सिवा और कुछ नहीं नहीं जैसाफ सीता को माउच की सजा देना कानून की बेजज़ती होगी इंसाफ के नाम पर धबा होगा इंसानियत के जमीर का खून होगा आप कहना क्या चाह रहे हैं? मैं हकीकत बयान करना चाहता हूँ तो आईए, आईए विटनिस बॉक्स में तेंक यू जैसाब रोईनी का खून सीता ने नहीं मैंने किया है जैसाब मैं इस केस के सिलसले में कुछ कहने की अजाज़त चाहता हूँ अजाज़त है मैंने ही सीता दिवी के खिलाफ ये मकादमा बनाया और अब मैं ही अदालत से दर्खास कर रहा हूँ जैसाब कि सीता दोई को भाहिजद बरीकर दिया जा है यह आप क्या कह रहे हैं जी मैं अदालत से मुआफी चाहता हूँ जजज साहब कि असली मुजरिम को पकड़ने के लिए मुझे किसी बेकुसूर को मुजरिम बनाकर अदालत में खड़ा करना पड़ा मेरे पास और कोई रास्ता नहीं था जजज साहब क्योंकि मिस्टर राकेश ने जिस खूबी के साथ फूल पूरूफ खून किया था उसका ना तो कोई सुबूत था और ना ही कोई सुराग और ये वो खतल था जिसका चश्मदीद गवा खुद कातल भी नहीं था राकेश जैसा नेक और शरीफ आदमी कभी एक बेकसूर को फासी नहीं चड़ने देगा और वही हुआ मिस्टर राकेश न अपना जुर्म खबूर कर लिया जिसकी सजा इन्हें अदालत देगी नहीं जजज साहब सजा की हगदर राकेश जी नहीं है सजा की हगदर थी रोहिनी सजा का हगदर है रंजीत जो एक आयाश आदमी है और हर लड़की को अपनी वासना का शिकार बनाना चाहता है जिसने मिस्टर राकेश की दोसी तक का खयाल नहीं किया और उनका घर बर्बाद कर दिया अफसोस तो ये है कि वो बदमाश आदमी जो समाज और कानून का दुश्मन है अभी तक जिन्दा है और एक शरीफ आदमी को उस चुर्म की सजा दी जा रही है जो चुर्म नहीं इनसाफ है मेरे ख्याल में आप इस अदालत को एक फुटबॉल का मैदान समझ रहे हैं और मुझे इसका गोल कीपर लेकिन मैं आप सब को यकीन दिलाना चाहता हूं कि मैं आसानी से गोल नहीं उने दूँगा मिस्टर राकेश कुमार आप ये याद रखिए कि अदालत के सामने गलत बयान देना भी एक जुर्म है मेरा बयान गलत नहीं है ज़साब गोया कि आप सच कह रहे हैं कि रोहिनी देवी का खून आपने किया यानि कि बगएर किसी सहारे या मदद के आप खुद चलके जुहू से वरली पहुंचे यानि समंदर किनारे खड़ी हुई इतनी सारी बिल्डिंगों में से आपने एक तेरा माले की बिल्डिंग चुनी और सबकी नजरे बचा कर उसके लिफ्ट में घुसे पांचवे माले पे पहुंचे उत्रे और एक ऐसे फ्लैट में घुस गए जोके अंधर से बंग था जी हाँ किसी खिड़की या रोशंदान से घुचे थे जी नहीं तरवाजे से भी आपने तो बड़ी मुश्किल मंडाद दिया है एक बार फिर से सोच लीजिए आप सही फर्मा रही है जैसाब आप तो क्या कोई भी इस बात का यकीन नहीं करेगा मेरा दिमाग तो आप की बात मानने से इंकार कर रहा है लेकिन जज़ की कुर्सी पर बैठा हूँ और हकीकत जानना मेरे लिए न सिर्फ जरूरी है बलके फर्स है इस से पहले के मैं इनसाफ करूं तुराकेश कुमार साहब कल ये अदालत यहां नहीं ठीक सुभा के दस बज आपके बंगले के सामने लगेगी गुद मॉर्निंग जज़ साब गुद मॉर्निंग इस वक्त आपकी घड़ी में क्या बज़े हैं दस पांच दस पांच ठीक हम ग्यारा पचास और पशपन के बीच रंजीत के घर पहुंच जाएंगे आईए मेरे साथ देखो, तुम्लोग जीप में हम्मरे पीच आओ। कोई साइन पोस्टे ने सामने कोई साइन पोस्टे ने गारी रोको जरा उस पर क्या पच्छताना सीधे रसते चलते रहना देख भटक ना जाना देख भटक ना जाना वो उल्जन की लिया बात किसी थाज़ए कितना मलंग गाना है नू उसको छोड़ेगा किसी का दिल जो दोड़ेगा उसको छोड़ेगा अरे वो राखेश साब कहां गए चलो तरह रोको जर साब जी मैं अधर से जाता हूँ आप उस तरह से जाकर उस केट पर मुष्टो मिलिए अके ओर राइट चलो राइवर आईए राकेश साब हम आप कहने दिदा कर रहे हैं जर साब मैं यहां से टैक्सी पकरता था जी आप कहें तो वही करू या ने ने टैक्सी लेने की क्या तरूरत है आप हमारे साथ चलिए आईए इस वक्त हम बांड़ा मज़िद पहुँच चुके हैं जी जी साब हम महें में चल्च आगाए जी आगाए जी जी साब हम शिवाजी पाक से गुजर रहे जी गुजरत रहे गड़ी रोको जी साब मैं यहाँ टैक्सी छोड़ देता था और फिर पैदल चलना शुरू करता था मैं उतरता हूं जी जाना बचके त्रेपान मिनट मैने गाता ना आप से हाए यहाँ अपार्टमें फिफ्टी वान अब अब चावी जी चावी हाँ यह नहीं चावी अच्छा तो चावी आप वहां रखते हैं मैं नहीं रंजीत वाजा तरसाब वह एक प्लेबोय पैस्च ले रहा हूं और इस फ्लैट में कभी भी किसी वी वक्त कोई भी अंदर हम भी जानते हैं शातरू साहाब इतनी डीटेल में जाने की सुपड नहीं है अजित तुषी फ्लाइए आव अजी साथ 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 रंजीत अपना एवलवर यहां रखता था मैंने यही से उटाया था लेकिन बगेर देखे आप निशाना कैसे लगा सकते हैं मैं आवा सुनके निशाना लगाता हूँ और यह आपने कैसे सीखा जो सब मैं एक छोटा सा ट्रंजिस्टर अउन करके कहीं दूर रख देता था और फिर उसकी आवा सुनकर निशाना लगाता था यह प्रैक्टिस मान है महीनों की है I see अच्छा तो यह आपका ट्रंजिस्टर इस घड़ी से बड़ा थी है छोटा तक्रीवन इतना ही था Good Inspector इनको अपने service revolver देके देखिये देखिये जरा सम्हाल कर चलेगा जरा सम्हाल कर जिस्वाब यह तो खाली है जिस्वाब मैं भरी हूँ revolver रख से बहुत डरता हूँ कहीं कुछ गरबड़ा ही नहोजा भूल चुक सही हो ना आप इस घड़ी में बारा बज़े का अलाम लगाए इसे वहाँ रख देखिये जी बहुत अच्छा लीजे गोईया भर देखिये अब आप चलाईए लेकिन जरा सम्हाल कर प्लीज रकेश सब सुनिया हमने घड़ी यहीं कहीं रख दी है जुहीं अलाम बज़े आप गूली चलाईए और सामने चलाईएगा पीछे नहीं क्यूंकि हम आपके पीछे खड़े हैं मक्तूल रंजीत का खून मेहज एक हादसा था लहाजा अदालत राकेश कुमार को रंजीत के गतल के जुर्म से बरी करती है लेकिन यह साबित हो चुका है कि रोहिनी देवी का गतल राकेश कुमार ही ने किया और अदालत यह भी जानती है कि इन्ही राकेश कुमार ने कभी रोहिनी देवी की जान बचाने में अपनी आँखों के रोशनी खो दी थी इसलिए मुझरिम राकेश कुमार की जहनी परेशानियों और मानसिक तबाओं में आकर किये गए गए गतल की वज़ा को मद्दे नजर रखते हुए ये अदालत मुझरिम राकेश कुमार को साथ साल कैद की सजा का हुकम देती है आईए नमशकार सीता देवी भी आईए आपका स्वागत करने है मैंने तो यहां के प्रधान मंतरी से लेकर भारत के राष्टपती तक अनुरोध किया था आपको जल्द से जल्द छोड़ दिया जाए इसलिए कि आप नहायती शरीफ आदमी है लेकिन हमने कभी ये सपने में भी नहीं सोचा था कि आप इतनी जल्दी निकल लेंगे और जब आप निकल लिए हैं तो फॉरान निकल लीजिए क्यों कि जेल वालों का इराद बतलने में ज्यादा टाइम नहीं लगता है बढ़नीजिए हाओ सीता चलें कहां अपने घर चलिए जुगल जोड़ी सदामत रहें अज़िए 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 इसको छोड़े का इसको छोड़े का किसी का दिल जो तोड़ेगा खुदा क्या उसको छोड़ेगा और ये भी हक्का बाग लगाया पक्का